Hello everyone, welcome to our YouTube channel Destiny Commerce Academy. कैसे हैं सब? तो आज जो हम टॉपिक करने वाले हैं H P S C P G T commerce के अंदर जो आपका पार्ट सेकंड दे रखा है, उसमें financial accounting and financial statement analysis दे रखा है। तो उसके अंदर एक टॉपिक है आपका कंप्यूटराइज accounting के रिगार्डिंग कि सर accounting में computer का क्या यूज है या हम क्या यूज करते हैं, तो उसके रिगार्डिंग हम बात करते हैं। तो accounting की प्रोसेस में computer का जो यूज करना है उससे पहले हमें थोड़ी बहुत बेसिक नॉलेज होनी चाहिए computer के रिगार्डिंग। होप सो आप सबको पता है कि बेसिक computer में क्या कुछ आता है, फिर भी एक थोड़ा सा आपको रिकॉल करवाने के लिए मैं करवा रहा हूँ, ठीक है। तो क्या कुछ होता है उसके रिगार्डिंग हम देखते हैं। सबसे पहले तो देखिए जी computer. Computer एक क्या है सर, ये एक electronic डिवाइस होती है या मशीन बोल सकते हो आप, जिसका हम डे टू डे लाइफ में यूज करते हैं, ठीक है। इसका यूज किस लिए किया जाता है, जो बिजनेस हाउसेज हैं वो इसका यूज करते हैं सर कस्टमर का रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए, सप्लायर के लिए, या फिर इसका यूज, computer का यूज आपका रेलवे में किया जाता है रिजर्वेशन के लिए, या फिर हॉस्पिटल्स वगैरह में भी किया जाता है, ठीक है। या फिर फ्लाइट की टिकट बुक करनी है तब भी आप computer का यूज करते हो। तो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से हमें करना है और अदर पॉइंट ऑफ व्यू हमें इसको नहीं देखना। यानी कि जनरली आप बोलोगे सर computer का यूज तो हर फील्ड में हो रहा है आजकल, यहाँ तक कि आप बोल सकते हैं कि अब मैं जो आपको लेक्चर डिलीवर कर रहा हूँ वो भी with in with the help of computer ही मैं आपको डिलीवर कर पा रहा हूँ, ठीक है। ऐसा शायद ही कोई एरिया हो जहाँ पर computer का यूज ना किया जाता हो। यहाँ तक कि जो हम टीवी वगैरह के शो देखते हैं, फिल्म देखते हैं, वहाँ पर भी सारा का सारा computer से काम किया जाता है। जो छोटे मोटे बिजनेस हाउसेज होते हैं वो तो कर लेते हैं मैनुअली काम, लेकिन जो थोड़ा सा बिजनेस जिसका वाइड हो जाता है उसको computer के बिना काम नहीं चलता। चाहे उसको स्टॉक पे कंट्रोल करना हो, चाहे मैन पावर पे कंट्रोल करना हो, चाहे अपना लेजर वगैरह बनाना हो, तो उसके रिगार्डिंग यानी कि आप बोल सकते हो सर कि हर फील्ड के अंदर computer क्या है आपका कंपलसरी हो गया है, computer के बिना काम नहीं चलता, ठीक है। तो कुछ डेफिनेशन वगैरह दी गई हैं तो उसी को हम रीड आउट करते हैं। सबसे वन पहले क्या कुछ इसके अंदर दिया गया है देखिए। पहला क्या दिया गया है, अकॉर्डिंग टू वेबस्टर डिक्शनरी के अकॉर्डिंग computer का जो है ना नैरो मीनिंग दिया गया है। इसके अंदर सिर्फ ये माना गया है कि सर एक computer ना ऑटोमेटिक electronic मशीन है जो सिर्फ कैलकुलेशन करती है, लेकिन ये इसका क्या है आप बोल सकते हो सर स्टार्टिंग स्टेज की, स्टार्टिंग स्टेज की ये डेफिनेशन है, जबकि ऐसा नहीं है कि सर computer और कैलकुलेटर अलग-अलग वर्ड हैं, ठीक है ना। computer के अंदर सर हम डेटा को स्टोर भी कर सकते हैं जबकि कैलकुलेटर में नहीं कर सकते। बहुत सारे ऐसे फीचर हैं जो computer को कैलकुलेटर से अलग बनाता है। तो ये डेफिनेशन जो दी गई थी तो नैरो माइंडेड दी गई थी, आप बोल सकते हो अर्ली स्टेज में दी गई थी।
और जो इसकी सबसे अच्छी डेफिनेशन दे रखी है उधर की आईएसओ ने, इसके अकॉर्डिंग क्या बोला गया है कि सर computer ना एक डेटा प्रोसेसर है। क्या है? एक डेटा प्रोसेसर है जो डेटा से रिलेटेड डील करता है, ठीक है। इसके अंदर क्या कुछ होता है सर? इसके अंदर आता है कंप्यूटेशन करना, ठीक है, या फिर अर्थमेटिक या लॉजिकल ऑपरेशन। लॉजिकल ऑपरेशन मतलब जहां पर माइंड की रिक्वायरमेंट होती है, आप ये मान लो जहां पर ये सोचना पड़ता है कि ये काम करना या नहीं करना, और वो भी बिना किसी ऑपरेटर के, ठीक है। अब ये जो बिना किसी ऑपरेटर के बात की गई है ये वो है कि जब आप एक मशीन को चला देते हो उसके बाद वो ऑटोमेटिक कैलकुलेशन करती है, उसके रिगार्डिंग बोला गया है। नॉर्मली तो कोई भी चीज़ स्टार्ट करने से पहले आपको ह्यूमन बीइंग की तो रिक्वायरमेंट होती है। इसके अलावा जो यूएस इंस्टीट्यूट ने इसकी डेफिनेशन दी गई, इसने बोला कि सर एक computer एक ऐसी डिवाइस है जो आपकी सारी प्रॉब्लम दूर कर देगी। किसके, हम बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं तो उसी के कंटेक्स्ट में हम आपको पढ़ाते हैं। यानी कि डेटा को एक्सेप्ट करना हो, चाहे उस पर कुछ मॉडिफिकेशन करना हो, और चाहे जब भी आपको डेटा की ज़रूरत हो तो ये प्रोवाइड करवा देता है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो computer क्या क्या है बेसिक, आप बोलो सर ये कैलकुलेटर से थोड़ा, आप बोलो थोड़ा क्या ज़्यादा वाइडर है इसका स्कोप। तो यही क्रक्स के फॉर्म में दिया गया है, तो आप यहाँ से सिर्फ इतना ही याद करना है आपको, और ज़्यादा नहीं करना डेफिनेशन वगैरह, वो सिर्फ समझाने के लिए थी, ठीक है। तो computer एक मशीन है, ये तो आपको ध्यान ही रखना है। कैसे मशीन है? क्योंकि सर computer मानव ने बनाया है, ह्यूमन बीइंग ने बनाया है और अपनी सहूलियत के अकॉर्डिंग बनाया है, ठीक है। computer क्या है? ह्यूमन बीइंग ने ही बनाया है। तो computer के अंदर आप क्या कर सकते हो सर, एक बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आप स्टोर कर सकते हो जो कि कैलकुलेटर में नहीं की जा सकती, और उस स्टोर इन्फॉर्मेशन का फ्यूचर में जब चाहे जैसे चाहे आप यूज कर सकते हो। और जो computer के अंदर जो आपकी डेटा है वो स्टोर होता है, उसको हम बोलते हैं मेमोरी। क्या बोलते हैं? मेमोरी बोलते हैं। वहाँ पर डेटा को स्टोर किया जा सकता है और जब नीड हो तब हम उसको वहाँ से निकाल भी सकते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना था, ठीक है। अच्छा, एक चीज और जो डिफरेंस है computer और कैलकुलेटर के अंदर, सर कैलकुलेटर सिर्फ न्यूमेरिक नंबर को लेके चलता है, जबकि computer के अंदर क्या है, नंबर प्लस में लेटर दोनों को यूज करता है, यानी कि कोडिंग भी यूज करता है, वर्ड भी यूज करता है, नंबर भी यूज करता है, ये आप मान सकते हो। इसकी स्पीड जो नॉर्मल ह्यूमन बीइंग काम करता है उससे बहुत ज़्यादा है, ठीक है। इसके बाद आता है कैपेबिलिटी, कि सर कितना कैपेबल है computer, तो ये हमें बताइए। देखिए फीचर इसके क्या क्या है, तो फर्स्ट वन आता है फीचर के अंदर, इसकी कैपेबिलिटी बोलो, फीचर बोलो, करैक्टरिस्टिक्स बोलो। सर ये ऑटोमेटिक मशीन है। ऑटोमेटिक का मतलब होता है कि एक बार इसको स्टार्ट कर दो फिर ये अपने आप काम करते रहते हैं, बार बार ह्यूमन इंटरवेंशन की जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन स्टार्टिंग में पड़ती है, बस इतना ध्यान रखना। सर मेमोरी या फिर स्टोरेज, इसके अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में, क्वांटिटी में आप डेटा को स्टोर कर सकते हो। आपने देखा हो तो अब तो फ़ोन के अंदर ही आने लगी आपकी एक सौ अट्ठाईस जी बी तक भी, लेकिन नॉर्मली क्या है, जो आपकी हार्ड डिस्क होती है, जो मैग्नेटिक डिस्क होती है, जो फ्लॉपी डिस्क होती है, जो पंच कार्ड होते हैं या जो माइक्रोफिल्म्स होती हैं। ये फ्लॉपी डिस्क तो आप ये मान लो कि वो होती है जो क्या, देखो मैग्नेटिक डिस्क वो होती है कौन सी, जो आप बोल सकते हो हार्ड डिस्क में लगती है, ठीक है, हार्ड डिस्क आप इसको बोल सकते हो। फ्लॉपी डिस्क में जो बड़ी चिप नहीं होती, चिप आप लगाते हैं, एक तो छोटे उसमें डालते हो, एक बड़ी होती है चिप, जो खासकर जो शादी विवाह में ये रखते हैं कैमरामैन वगैरह, ठीक है, पंच कार्ड या फिर माइक्रोफिल्म वगैरह ये सब। तो अपने लिए सिर्फ ये वर्डिंग याद करना जरूरी नहीं कि अपने पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से ये नहीं भी आती, अपने को सिर्फ ये पता होना चाहिए सर इसकी करैक्टरिस्टिक्स अगर पाँच सात दे दे क्वेश्चन और ये बोल दे कि इसमें कौन सी computer के सिस्टम की करैक्टरिस्टिक्स है कौन सी नहीं है, तो आपको सिर्फ उतना पता होना चाहिए, ठीक है। हाई स्पीड, एक ह्यूमन बीइंग से ज़्यादा स्पीड से काम कर सकता है, इनके लाइट की लाइटिंग स्पीड, बिजली की रफ्तार से काम करता है computer, तो ये थोड़ा ध्यान रखना कि लाइटिंग स्पीड से। और एक माइक्रो सेकंड में कितने, क्या होता है, एक माइक्रो सेकंड यानी कि टेन लाख, और उसका भी सिर्फ एक सेकंड का भी एक मतलब एक बटा दस, दस लाखवां भाग यूज करता है, इतना, इतनी स्पीड से काम करता है, ठीक है। और एरर फ्री करता है, और इससे क्या इसकी एफिशिएंसी भी उतनी ही बनी रहती है जितना काम स्टार्ट किया था और काम एंड करता है तब तक बनी रहती है। तो क्या क्या पॉइंट थे, हाँ जी क्या क्या पॉइंट थे सर? पहला था, फर्स्ट वन था सर कि ऑटोमेटिक मशीन है, वेरी गुड। दूसरा था कि मेमोरी सर स्टोरेज कर सकते हैं, और तीसरा था सर कि हाई स्पीड से काम कर सकते हैं। अब मैं अगर बात करता हूं सर एक्यूरेसी की, किसकी बात करते हैं? एक्यूरेसी की। एक्यूरेसी मतलब एक बार computer में आपने जो इंस्टॉल कर दिया, जो अगर बढ़िया सिस्टम इंस्टॉल कर दिया तो बढ़िया ही रिजल्ट ये देगा, क्योंकि computer के अंदर एक जो डेफिनेशन है वो टर्मिनोलॉजी है वो ज़्यादा, बहुत ज़्यादा फेमस है, और यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है क्या सर, computer के अंदर जैसा डालोगे वैसा ही मिलेगा, गार्बेज इन गार्बेज आउट, कचरा डालोगे कचरा ही मिलेगा, बढ़िया चीज़ डालोगे बढ़िया चीज़। तो ये शॉर्ट फॉर्म जो है ये आपको याद करनी है, इससे ज़्यादा इसमें कुछ भी नहीं करना। इसके बाद आती है डिजिलेंस, यानी कि ये परिश्रम या मेहनत आप बोल सकते हो। व्यक्ति तो क्या है सात आठ घंटे दस घंटे काम करने के बाद ये बोलता है बस अब मुझे रेस्ट करना है, जबकि मशीन में ऐसा कुछ भी नहीं है। मशीन क्या है कंटिन्यूसली काम करती रहती है, अगर रिपीटेटिव नेचर का काम है तो और भी अच्छे से ये काम करती है, कोई इसको थकान नहीं होती, चाहे ना ही फिजिकली ना मेंटली। फिर आता है साइंटिफिक अप्रोच। साइंटिफिक अप्रोच का मतलब क्या होता है भाई, जब भी डिसीजन लेने होते हैं तो computer जो है वो क्या है सर, वो न्यूट्रल होता है, किसी के बायसनेस नहीं लेता, यानी कि उसके अंदर इमोशंस नहीं होते। साइंटिफिक अप्रोच क्या है कि डिसीजन लेते टाइम हमेशा ही वो क्या करता है सर, वो पक्षपात नहीं करता, न्यूट्रल रहता है, जो सही है उसको सही बोलेगा, गलत है गलत बोलेगा।
फिर आता है वर्सेटाइल मशीन। वर्सेटाइल का मतलब होता है भाई, जैसे आपने सुना हो क्रिकेट वगैरह में भाई वही बैटिंग भी अच्छी करता है, बॉलिंग भी अच्छी करता है, फील्डिंग भी अच्छी करता है और वही कैप्टन भी है, ठीक है। तो इस कंडीशन में मान लीजिए वो कीपर भी है धोनी जैसा, तो उस कंडीशन के अंदर उसके लिए बोलते हैं वर्सेटाइल। वर्सेटाइल का मतलब होता है सारो गुण, जिसमें सर्वगुण यानी कि जिसमें सब कुछ है, सारी खासियत है। तो computer भी एक ऐसा सिस्टम मशीन है, एक ऐसी मशीन है जो आपकी accounting का वर्क कर सकता है, आपकी इनवॉइस मेंटेन कर सकता है, आपकी सेल के रिकॉर्ड को, या आपके आप बोल सकते हो गेम खेल सकते हो, इसमें आप म्यूजिक सुन सकते हो, ठीक है। ये सारे काम, ये वर्सेटाइल है मशीन, एक ही computer में आप कुछ भी सॉफ्टवेयर डालो और काम करते रहो। फिर आता है यूजेज ऑफ स्पेशल लैंग्वेज, कि इसके अंदर जो यूज किया जाता है वो स्पेशल लैंग्वेज यूज की जाती है। It means जैसा आपको काम चाहिए वैसी ही लैंग्वेज आप यूज करोगे। computer जो हम नॉर्मल बोल रहे हैं, हिंदी, इंग्लिश, मराठी, संस्कृत जो भी है, वो ये नहीं समझता। ये सिर्फ और सिर्फ मशीन की लैंग्वेज समझता है, बाइनरी लैंग्वेज समझता है, और बाइनरी लैंग्वेज जीरो और वन की फॉर्म में होती है। तो अलग-अलग जो आप इसमें डालोगे सॉफ्टवेयर, वो उसी के अकॉर्डिंग काम करता है। जैसे बेसिक, बेसिक की फुल फॉर्म पूछ ले तो क्या आ जाएगा, मैं लिख देता हूं थोड़ा सा। बेसिक की फुल फॉर्म आप लिखोगे क्या, बिगनर, क्या लिखेंगे, बिगनर्स ऑल पर्पज, बी से बिगनर, ए से ऑल पर्पज, ऑल पर्पज, एस से सिंबॉलिक और आई से बनेगा आपका इंस्ट्रक्शन और कोड। क्या बना, beginner all purpose symbolic instruction code. Full form आपको याद करनी है, इससे ज्यादा नहीं करना, ठीक है। ये बेसिक था। कोबोल, कोबोल से सी ओ से बनता है कॉमन, क्या बनता है कॉमन, बी से बनेगा बिजनेस, बिजनेस, और ओ से बनता है आपका ओरिएंटेड, और एल से बनेगा लैंग्वेज, एल से क्या बनेगा लैंग्वेज। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज, इसको बोलते हैं कोबोल। याद रह जाएगा क्या? हाँ जी। अब बात करते हैं पास्कल की। पास्कल का बनता है क्या, प्रोग्रामिंग, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, एल से बनता है क्या, लैंग्वेज नेम्ड, ये जो पास्कल था ना उसके नेम पे रखा गया था, इसलिए बोला गया है named for Blaise Pascal, Blaise Pascal इसके नाम से रखा गया है। यानी क्या है ये, programming language named for Blaise Pascal के नाम से, ठीक है। फिर आता है आपका फोर्ट्रन, इसकी फुल फॉर्म और देख लेते हैं। फॉर्मूला क्या बनता है? फॉर्मूला ट्रांसलेशन क्या बनता है? फॉर्मूला ट्रांसलेशन, बस यही बनता है। इसके अलावा ये किसने दी, कब आई, क्या है, ये आपको याद नहीं करना है, ठीक है। मैक्सिमम ये हो सकता है कि सर ये बता दो कि इसका यूज कैसे कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। तो देखिए क्या कुछ दिया गया है। सबसे पहले जो कोबोल लैंग्वेज है, क्या फुल फॉर्म थी याद है? कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज। क्या थी? Common business oriented language. तो इस लैंग्वेज का यूज किया जाता है use for processing the business information, क्योंकि इसका नाम ही क्या है, कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज, तो बिजनेस के लिए यूज किया जाता है। इसलिए मैंने लिखवाई थी, क्योंकि देखो मेन तो हमें ये याद करना है कि किस लिए यूज किया जाता है। फुल फॉर्म तो शायद पूछ ले तो हमारा काम चल जाएगा। जो फोरट्रन है, फुल फॉर्म क्या थी? फॉर्मूला ट्रांसलेशन। तो इसलिए इस लैंग्वेज का यूज किया जाता है for processing the mathematical and statistical information. Math के अंदर ही फॉर्मूला आता है ना, इसलिए formula translator translation. Basic is use by the person who have to just started to learn program. जिसको बिल्कुल भी नहीं पता क्या होता है उसके लिए हम क्या यूज करते हैं? बेसिक यूज करते हैं। अब एक और लैंग्वेज बच गई जो अपने दे रखी थी यहाँ पर बेसिक, तो लैंग्वेज बच गई कौन सी आपकी? पास्कल। क्या बच गई? पास्कल। इसका जो यूज किया जाता है टू डिफाइन, इसका यूज किस लिए किया जाता है? To define complex structure data, to define complex structured data. Sir structure data means जैसे कोई लिस्ट बनानी है, ठीक है, जैसे कोई ग्राफ बनाना है, ये आपके इसके अंदर आ जाते हैं पास्कल के अंदर। तो ये चार लैंग्वेज थी, इनका यूज क्या है ये आपको याद होना चाहिए और इनकी फुल फॉर्म इससे ज़्यादा आपको नहीं करना, ठीक है। ओके जी, नेक्स्ट करेक्टरिस्टिक्स अपनी डिटेल इंस्ट्रक्शन। भी कोई भी काम आप computer से करवा लो चाहिए, लेकिन क्या है कि डिटेल में लिख दो कि इसको करना क्या है, यानी हर स्टेप पर आपको बताना पड़ेगा, हर स्टेप पर आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आपको प्रॉब्लम सोल्व करनी है तो इसके अंदर जो आप बोल सकते हो फैड करना पड़ेगा computer के अंदर डेटा लॉजिकल सीक्वेंस में। किसमें करना पड़ेगा? लॉजिकल सीक्वेंस में। अब जो लॉजिकल सीक्वेंस में आप डेटा, अ, सेट बना रहे हो उस सेट को हम बोलते हैं प्रोग्राम। क्या बनाते हैं? प्रोग्राम। कि जो भी आप computer से काम करवाना चाहते हो वो लॉजिकल सीक्वेंस में लिखना पड़ेगा, और उस लॉजिकल सीक्वेंस के सेट को हम बोलते हैं क्या? प्रोग्राम। क्या बोलते हैं? प्रोग्राम। यानी कि जो लॉजिकल इंस्ट्रक्शन होती है, इंस्ट्रक्शन से मिलकर क्या बनता है? प्रोग्राम बनता है। और ये प्रोग्राम क्या है सर? जो काम करना है उसी से रिलेटेड प्रोग्राम है। अगर आपको मान लें कि वर्ड पे काम करना है तो एम एस ऑफिस डाउनलोड कर लो, ठीक है, डाउनलोड कर लो। गेमिंग के रिगार्डिंग है तो गेमिंग का सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लो, साउंड है तो साउंड के रिगार्डिंग। समझ में आ गई ना बात? यानी कि जो computer को आप इंस्ट्रक्शन दोगे वो तो क्या है सर, वो तो वही काम करेगा, उसके अलावा कुछ काम नहीं करेगा। अगर आपको जो थाउजेंड ऑफ वर्कर हैं, हजारों आपके पास वर्कर, उनकी वेजेज बनानी है तो एक प्रोग्राम बनाओ और उनके नाम लिखो और computer में डाल दो, ये ऑटोमेटिक कैलकुलेशन कर देगा, ठीक है। नेक्स्ट वन फिर आता है अपना यूजेज ऑफ बाइनरी सिस्टम, कि ये computer जो है सिर्फ सिर्फ और सिर्फ मशीन लैंग्वेज को समझता है, बाइनरी लैंग्वेज को समझता है। और बाइनरी का मतलब होता है जीरो और वन की फॉर्म। जो भी नेट क्वालिफाइड पर्सन है, यूजीसी नेट पेपर वन में ये आता है computer, तो वहाँ पर ये अच्छे से कर चुका होगा, ठीक है। वरना बेसिक तो सबको पता भी है, कोर्स करे, कोर्स करे किया हुआ होगा हर किसी ने, हार्टन से कर लिया, कहीं से कर लिया, एक साल का छः महीने का, तो उसमें आ जाता है, ठीक है। तो ये डेसिमल लैंग्वेज को नहीं समझता सर, सिर्फ ये किसको समझता है, बाइनरी सिस्टम को। अगर पूछ ले कि सर computer जो मशीन है वो किस लैंग्वेज को समझती है, आप बोलोगे सर बाइनरी सिस्टम को समझती है। अगर सर डेसिमल में कोई चीज़ हो तो क्या करेंगे, तो इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा किसको, डेसिमल को बाइनरी में। वैसे अलग-अलग हैं, ये अपना पार्ट नहीं है कन्वर्ट करने वाला, क्योंकि वैसे तो आपका बोल सकते हो हेक्साडेसिमल, डेसिमल, ठीक है, ऑक्टल, इनको बाइनरी में कन्वर्ट करना होता है, लेकिन अपना यहाँ पर इतना रोल इसका नहीं है। फिर भी थोड़ा सा दे रखा है कि सर डेसिमल अगर कितना दे रखा है, 43 दे रखा है, तो बाइनरी में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो देखिए बाइनरी में कन्वर्ट करने के लिए पहले ऑपरेशन, देखो बाइनरी है मीन्स टू से डिवाइड, ऑक्टल है तो आठ से डिवाइड, ठीक है। तो इस तरीके से हम डिवाइड करते हैं। तो ये अपना हिस्सा नहीं है, फिर भी एक समझने के लिए क्या है सर, डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट करते हैं तो क्या दो से डिवाइड कर दो तिरालीस को, ये आपका आ गया कोसेंट, क्या आ गया कोसेंट। इट इसका मतलब क्या होता है, भागफल बोल सकते हैं आप, ठीक है। दो से डिवाइड किया इक्कीस आ गया, रिमाइंडर कितना बच गया एक, अपने लिए रिमाइंडर इंपॉर्टेंट है। ऐसे करते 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 जब आपके पास ये बच जाए रिमाइंडर, तो इस रिमाइंडर को रिवर्स लिखना है। इस रिमाइंडर को क्या लिखना, देखो जीरो पहले लिखोगे, फिर वन लिखोगे, फिर जीरो, फिर वन, फिर वन। तो it means ये क्या हो गया सर, ये बाइनरी होगा। 43 जो डेसिमल था उसका बाइनरी क्या होगा, zero one zero one one. ये आपको क्या करना है, ध्यान रखना है, कर लोगे ना, तो ये आपको क्या करना है, ध्यान रखना है, ठीक है। और लास्ट इसकी जो करेक्टरिस्टिक्स आती है, इसकी जो लास्ट करेक्टरिस्टिक्स है वो क्या दे रखी है, वो दे रखी है sir computer is different from calculator. Calculator से डिफरेंस कैसे है, स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि सर ये सिर्फ कैलकुलेटर नंबर को लेता है, जबकि ये नंबर और वर्ड दोनों का यूज करता है, पहली बात। नेक्स्ट वन, कैलकुलेटर में स्टोर आप ज़्यादा डेटा नहीं कर सकते, जबकि क्या है computer के अंदर आप बहुत ज़्यादा मात्रा में डेटा को स्टोर कर सकते हैं। तो इसमें बेसिक आएगा तो एक क्वेश्चन बन सकता है कि computer सिस्टम की करेक्टरिस्टिक्स क्या-क्या है, तो आपको बतानी होती है। क्या-क्या थी सर, ये ऑटोमेटिक मशीन है पहला, दूसरा सर इसके अंदर मेमोरी होती है बड़ी, फिर ये हाई स्पीड काम करता है, एक्यूरेसी होती है, इसके बाद डिलीजेंस यानी कि एक ही रूटीन से काम करता है, थकता नहीं कभी, साइंटिफिक अप्रोच, बायसनेस नहीं होता, वर्सेटाइल नेचर का है, मतलब सारे काम कर सकता है अकेला ही, और स्पेशल लैंग्वेज का यूज किया जाता है, या फिर इसको इंस्ट्रक्शन देनी पड़ती है, डिटेल इंस्ट्रक्शन, और बाइनरी सिस्टम, और लास्ट वन आता है कैलकुलेटर से अलग होता है। होप सो ये आपको चीज़ें समझ में आ गई होगी। अब अगर मैं बात करूं इसकी लिमिटेशन, सर कमियां भी होगी ना कुछ, हाँ जी कमियां हैं, इंसान ने बनाया तो कुछ ना कुछ तो कमियां मिलेगी, ठीक है। क्या है, lack of decision making, sir ये खुद के डिसीजन नहीं ले सकता, जो इसके अंदर डाल दिया उसके बेस पे डिसीजन ले सकता है, लेकिन खुद के डिसीजन ये नहीं ले सकता। जैसे हमने एक पढ़ा था क्या sir, garbage in garbage out, कचरा डाला तो ये कचरा ही उगलेगा, ये अपना आईक्यू यूज नहीं करता। सेकंड पॉइंट वही है, इंटेलिजेंट क्वोशेंट। यहाँ पर क्वोशेंट का मतलब वहां पर हमने भागफल था, तो यहाँ पर हम अपना बात है माइंड से रिलेटेड। क्या है, माइंड से रिलेटेड, यानी कि यहाँ पर इसको क्वोशेंट को बोलते हैं लब्धि, हिंदी में अगर मैं बात करूँ तो, जो बुद्धि के रिगार्डिंग। तो आईक्यू computer का होता है sir zero, zero it means ये कुछ भी नहीं समझता, जो इसके अंदर डालोगे सिर्फ वही समझेगा, ना तो डिसीजन ले सकता और ना ही ये कुछ समझ सकता, बिना प्रोग्राम इंस्टॉल किए कोई भी काम नहीं करता, ये आपको ध्यान रखना है। थर्ड वन इसकी कमियां क्या हैं, थर्ड वन इसकी कमियां सर इसके अंदर कॉमन सेंस नहीं है, कॉमन सेंस नहीं है। और सबसे अच्छा इसका एग्जांपल मैं बताऊं कॉमन सेंस का, आपने फिल्म देखी होगी कौन सी, रोबोट वन भी देखी होगी ना, रजनीकांत वाले, और रोबोट टू भी, कि को ये क्या कर सकता है कि अगर इसने इंस्ट्रक्शन गलत दे दी ना इसमें तो ये कितनी तबाही मचा सकता है, उस फिल्म में यही बताया गया है। नहीं देखी तो कॉमन सेंस समझने के लिए जरूर इसकी फिल्म को देख लो, ठीक है। लैक ऑफ फीलिंग, इमोशंस नहीं है इसके अंदर। क्या है सर, मेमोरी जो इसने बना ली है computer की, वो सर माइंड के तो रिप्लेस कर दिया इंसान के, लेकिन जो इंसान का हार्ट है, क्या है, हार्ट है, दिल है, इसको नहीं किया, इसको नहीं कर सका, इसकी जगह काम नहीं कर सकता। और जो उसकी सोल है, जो उसकी आत्मा है, उसको ये रिप्लेस नहीं कर सका। यानी कि computer अब तक इंसान की मेमोरी को, माइंड को रिप्लेस कर सका है, लेकिन उसके हार्ट और सोल को रिप्लेस नहीं कर सका, इमोशंस नहीं है, हर वक्त रेशनल नहीं हुआ जाता। और एक सिर्फ यही इसकी कमियां हैं जो इसको इंसानों से अलग बनाती है। इंसान यहीं पर जाकर इससे सुपीरियर हो जाते हैं कि उसके अंदर फीलिंग्स हैं। फिर आता है कंपोनेंट्स। क्या आता है, components of computer. तो जो ये कंपोनेंट्स दे रखे हैं इसको हम hardware भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, hardware भी बोलते हैं, ठीक है। कंपोनेंट्स सिस्टम क्या है, बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट से मिलकर बनता है, जैसे कि कीबोर्ड है, मॉनिटर है, cpu. cpu को computer का ब्रेन भी बोलते हैं, जो अभी हम बात करके आए थे माइंड, क्या बोलते हैं, ब्रेन भी बोलते हैं। मैग्नेटिक रिकॉर्डिंग हो गया, जैसे कि आपकी मेमोरी यूनिट हो गया, क्या हो गया, जो मेमोरी यूनिट है उसको हम बोल सकते हैं magnetic recorder. Paper point of view से क्या याद रखना आपको, सिर्फ इतना याद रखना सर, कीबोर्ड और माउस इन दोनों का अगर इकट्ठा यूज करते हैं तो उसके लिए वर्ड यूज करते हैं टर्मिनल। क्या वर्ड यूज करते हैं, टर्मिनल, ठीक है। वैसे टर्मिनल अंतिम स्टेशन होता है, लास्ट स्टेशन को बोलते हैं, फिर भी आप ध्यान रख लेना, ठीक है।
फिर देखिए, फिर दिया गया आपको ये डायग्राम, ये cpu होता है। ये cpu क्या होता है, ये ये cpu है, ये इसका ब्रेन है। सारे काम जितने भी computer के अलग कंपोनेंट्स हैं, बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं, लेकिन सारे को ऑपरेट कौन करता है, चलाता कौन है, cpu चलाता है, इसलिए इसको computer का ब्रेन भी बोलते हैं। इसके अंदर जो होता है आउटपुट के रूप में दिखाता है मॉनिटर, ठीक है, डिस्प्ले, और आउटपुट प्रिंटर भी आउटपुट का ही एग्जाम्पल है। अगर हार्ड कॉपी चाहिए तो प्रिंटर दे देगा, और कुछ डिस्प्ले करना हो तो आप इसकी स्क्रीन पे भी कर सकते हो, ठीक है। इसी तरीके से जो ये इनपुट के रिगार्डिंग काम करता है, इनपुट इसके अंदर कुछ डालना पड़ेगा तभी तो ये आउटपुट देगा। क्या डालना पड़ेगा सर, कीबोर्ड जो है ये इनपुट का काम करता है। क्या काम करता है, जो भी आप डालोगे इसके अंदर, जैसे आपने लेटर टाइप करना है या फिर कोई कमांड देनी या गेम खेलना, तो कुछ तो करते हो ना कीबोर्ड से वो। ये डिस्क जो दे रखी फ्लॉपी डिस्क, ये इनपुट भी है और आउटपुट भी है। इनपुट तो कैसे है, जो इसके अंदर हार्ड डिस्क लगा रखी है आप उसमें डालोगे डेटा स्टोर होता है, ठीक है। आउटपुट कैसे, जैसे पेन ड्राइव का यूज आप करते हो तो वो आउटपुट की तरह यूज किया जा सकता है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट वन आता है, फिर इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन किया गया है, तो अपने को इतना ज़्यादा नहीं करना, तो आप रीड आउट कर लेना कि कीबोर्ड क्या होता है सर, ये इनपुट डिवाइस होती है, ठीक है। इसके अलग अलग एग्जाम्पल दे रहे हैं, जैसे पंच कार्ड होता है, कीबोर्ड की तरह ही होता है पंच कार्ड, तो पेपर टेप होता है, जैसे वो नहीं आपका बोल सकते हो फीते की तरह, जब अपना फीता होता है ना उसी तरह एक रोल होता है, उसके ऊपर लिखा होता है कुछ। मैग्नेटिक जो टेप है, या आप जो वीसीआर देखते थे ना पुराने ज़माने में, कैसेट वगैरह होती थी, वो वीसीआर वाला, ये चलते मैग्नेटिक टेप। और जो मैग्नेटिक डिस्क होती है, जो हार्ड डिस्क को बोलते हैं, और फ्लॉपी डिस्क आप जो बड़ी चिप डालने की जगह होती है वहाँ उस फ्लॉपी डिस्क वगैरह उसको यूज करते हैं। लेकिन फिर भी आपको मैं बता रहा हूँ कि इतना ज़्यादा नहीं करना इसका, तो हम चलते हैं जल्दी जल्दी। मॉनिटर, मॉनिटर मीन्स जो स्क्रीन पर डिस्प्ले करता है, cpu इसका ब्रेन होता है और मैग्नेटिक टेप होता है। तो यहाँ पर जो आपका दिया गया ना मैग्नेटिक टेप रिकॉर्डर, तो इसके लिए मैंने क्या वर्ड यूज किया था सर, इसको हम ना मेमोरी यूनिट भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, मेमोरी यूनिट। यहाँ से एक क्वेश्चन आ सकता है सर, एक तो होती है वोलेटाइल नेचर की और एक होती है नॉन वोलेटाइल नेचर की। वोलेटाइल का मतलब जो परिवर्तनशील हो, जो फिक्स ना हो, और नॉन वोलेटाइल का मतलब होता है जो फिक्स होती है। तो इसको हम एक वर्ड यूज करते हैं रैम। रैम इसका एग्जाम्पल हो गया, इसका एग्जाम्पल हो गया रोम। बस आपको ये दोनों याद रखने और इससे ज़्यादा नहीं। रैम को हम क्या बोलते हैं, रैंडम एक्सेस मेमोरी। क्या बोलते हैं, रैंडम एक्सेस मेमोरी। और ये कौन क्या बोलेंगे, read only, read only memory. बस आपको ये ध्यान रखना है। अच्छा, जो रैंडम एक्सेस ऑफ मेमोरी होती है, जैसे ये पावर के साथ चलती है, पावर ऑन तो ये काम करना स्टार्ट, पावर ऑफ तो ये काम करना बंद। जबकि इसलिए इसको क्या बोलते हैं, वोलेटाइल मेमोरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, वोलेटाइल। यहाँ पर डेटा टेम्परेरी रूप से स्टोर किया जाता है, ना कि परमानेंट, और ये लाइट यानी कि पावर से अटैच होती है। कर लोगे, ठीक है जी। ये है ना मैग्नेटिक रिकॉर्ड के टाइप दे रखे, क्या दे रखे, टाइप।
और बस यही आपको याद करना है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। और जो रोम दे रखा है इसका नॉन वोलेटाइल का एग्जांपल, इसके अंदर आप डेटा स्टोर है, आप बोल सकते हो कि परमानेंट स्टोर होता है, ठीक है। फिर आते हैं एलिमेंट्स, computer के एलिमेंट्स क्या हैं? तो एलिमेंट्स सर hardware है, अभी हम पढ़ के आए हैं जो सारा, जो हमने पढ़ा keyboard, monitor, cpu, magnetic recorder, वो सारा का सारा क्या है सर, hardware था। सॉफ्टवेयर हम पढ़ेंगे, फिर लोग इसको चलाते हैं पीपल, फिर इसकी कुछ प्रोसेस होती है, फिर उसके अंदर डेटा होता है और फिर इसकी कनेक्ट करते हैं इंटरनेट वगैरह से वो सिस्टम। तो hardware हम कर चुके हैं, अब हम क्या करने वाले हैं सर, सॉफ्टवेयर के रिगार्डिंग। तो सॉफ्टवेयर होता क्या है, देखिए सॉफ्टवेयर hardware को चलाने के लिए आपको इसके अंदर कुछ ना कुछ इंस्टॉल करना पड़ता है। जैसे अगर मान लिया कि सॉफ्टवेयर इंस्टॉल ना करें तो ये खाली एक डब्बा हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, खाली एक डब्बा हो जाएगा। अब इसका जो यूज किया जाता है सॉफ्टवेयर का, वो कुछ भी, जैसे आप विंडो डालोगे तो ही computer चलेगा, ठीक है, जिसको हम ऑपरेटिंग सिस्टम बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम बोल देते हैं। इसी तरह से अगर आप कोई एम एस ऑफिस वगैरह या कुछ एडोब रीडर वगैरह इंस्टॉल करते हो तो उसके थ्रू आप चलते उसको हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर बोल देते हैं। तो ये जो अलग-अलग सॉफ्टवेयर हैं अलग-अलग काम के लिए बनाए जाते हैं, तो आपको ये ध्यान रख लेना है। आपको अभी पीछे पढ़ के आए थे सर, लॉजिकल जो इंस्ट्रक्शन होती है उसकी जो सेट होता है उसको हम प्रोग्राम बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्रोग्राम बोलते हैं। और प्रोग्राम के सेट को सॉफ्टवेयर बोला जाता है। और प्रोग्राम के सेट को क्या बोला जाता है, सॉफ्टवेयर बोलते हैं। याद रह जाएगा क्या? हाँ जी सर याद रह जाएगा। क्या कि सर जो हम इंस्ट्रक्शन देते हैं उनके सेट को तो प्रोग्राम बोलते हैं, और प्रोग्राम के सेट को या इसको ग्रुप को हम बोलते हैं क्या, सॉफ्टवेयर बोलते हैं। hardware तभी काम करता है जब सॉफ्टवेयर काम करता है, ठीक है। एक hardware के अंदर, एक hardware के अंदर, एक computer के अंदर आप कितने भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकते हो एज पर उसकी कैपेसिटी के अकॉर्डिंग। सॉफ्टवेयर अलग-अलग काम के लिए अलग-अलग सॉफ्टवेयर बनाए जाते हैं, कुछ रेडीमेड होते हैं, कुछ बनवाने पड़ते हैं, तो अलग-अलग वो टाइप भी मैं आपको करवाऊंगा, चिंता ना करें। अब आप मान लो कि यहाँ से अपना जो पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से है यहाँ से आना स्टार्ट हो जाता है, जो अपने paper HPSC-PGT COMMERCE के रिगार्डिंग दे देगा, वहाँ से यहाँ से आप मान लो ये बेस, वो तो बेस था, यहाँ से स्टार्टिंग क्वेश्चन हो जाते हैं, ठीक है। जैसे पेरोल, किसी की सैलरी वगैरह देनी तो उसके लिए सॉफ्टवेयर अलग डालना पड़ेगा आपको, क्या करना पड़ेगा, अलग डालना पड़ेगा। इसके अगर रिगार्डिंग अगर आपको अकाउंट का काम करना है तो सॉफ्टवेयर जैसे ई आर पी टेली नाइन है वो अलग डालना पड़ेगा। इसके अलावा इन्वेंट्री पे कंट्रोल करना है तो अलग सॉफ्टवेयर डालना पड़ेगा। अगर आप वर्ड प्रोसेसर का यूज करें तो अलग सॉफ्टवेयर, मतलब जो काम है, देखो computer तो है खाली डब्बा, इसके अंदर कुछ डालोगे, कुछ सॉफ्टवेयर, कुछ प्रोग्राम वगैरह डालते हो तभी उसी के अकॉर्डिंग ये काम करता है। गार्बेज इन गार्बेज आउट का रूल आपको याद रखना है। अगर अच्छी चीज़ डाली तो अच्छा काम करेगा, बुरी चीज़ डाली तो बुरा काम करेगा, रोबोट फिल्म की तरह।
ठीक है। इसके अलावा जो सॉफ्टवेयर जो पैकेज है वो रिकॉर्डेड आते हैं। आप आजकल तो पेन ड्राइव भी आ जाते हैं, वरना जो आप कैसेट यूज करते थे, ठीक है, तो सीडी साडी उसके अंदर भी आपके ये आ जाते हैं, सीडी के अंदर भी। और साथ में एक मैनुअल आती है, आपने देखा तो मैनुअल का मतलब एक बुक आती है सर, बुकलेट, जिसके अंदर लिखा होता है कि ये सॉफ्टवेयर कैसे कैसे काम करेगा, कैसे इसको इंस्टॉल करना है, ठीक है। सॉफ्टवेयर को सिक्स पार्ट में डिवाइड किया गया है, ये इंपॉर्टेंट है अपना। सबसे पहला आता है sir first one operation, operating system. Operating system पहले एग्जांपल देता हूं फिर आपको समझ में आ जाएगा। जैसे विंडो हो गई, क्या हो गई, विंडोज हो गई। एंड्रॉयड फ़ोन आजकल यूज करते हो आप, एंड्रॉयड फ़ोन। सर जो एप्पल वाला है जो आईओएस वो भी है, हाँ जी वो भी है। वो सारे के सारे क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम। अगर यही नहीं डालेंगे तो कंप्यूटर ऑन ही नहीं होगा, स्टार्ट ही नहीं होगा। तो ये तो बेसिक हो गया, क्या हो गया ये बेसिक हो गया, ठीक है। ये क्या है, आप बोल सकते सर ये बेसिक है। सर अगर कंप्यूटर इस मशीन को अगर ह्यूमन बीइंग से इंटरेक्ट कराना है तो ये डालना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यही सॉफ्टवेयर क्या करते हैं, जो ऑपरेटिंग सिस्टम है यही परफॉर्म करते हैं बेसिक टास्क। कौन कौन से बेसिक टास्क सर? अगर मान लिया आपने कीबोर्ड डाल दिया तो कीबोर्ड क्या करता है, रिकॉग्नाइज, कीबोर्ड को, कीबोर्ड को पहचान करना, डिस्प्ले पर भेजना, फाइल को ट्रैक करना, ठीक है, रिकॉर्ड करना, उनको कंट्रोल करना, सारे के सारे काम इन्हीं से चलते हैं। आपने नोटिस किया हो तो अब तो कंप्यूटर वगैरह चल जाते हैं। कई बार क्या होता है कि कंप्यूटर जो आपके पास पुराने हैं, अगर आप उसमें बाद में माउस की वायर लगाते हो, कीबोर्ड की वायर लगाते हो, वो काम नहीं करता, तो फिर आप क्या करते हो, कंप्यूटर को रीस्टार्ट करते हो। रीस्टार्ट करने का मतलब क्या होता है सर, वो उसको फिर आइडेंटिफाई कर लेता है कि इसके साथ क्या क्या जुड़ा हुआ है। समझ आ गई ना बात? तो ये आपको करना है। फिर आता है इसके बाद, यानी कि यानी कि ये रैम के अंदर लोडेड होते हैं। कहाँ लोडेड होते हैं सर? ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है ये रैम के अंदर लोडेड होते हैं। रैंडम एक्सेस मेमोरी के अंदर ही क्या होते हैं, loaded. These are loaded into RAM. याद रह जाएगा ना, यही इंपो-, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात है वो मैं खुद ही आपको बता रहा हूँ। फिर आता है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। क्या आता है? सेकंड पॉइंट आता है सर यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। ये हमेशा ही बैकग्राउंड में काम करते हैं। क्या करते हैं? बैकग्राउंड। कंप्यूटर चलता रहता है, बैक में चलते हैं, always running in background, always running in, ठीक है, बैकग्राउंड। ये आपको ध्यान रखना। ये कंप्यूटर को चलाने में, कंप्यूटर रनिंग करता रहे उसमें ये हेल्प करते हैं। उसमें क्या करते हैं? ये हेल्प करते हैं। अच्छा जी, जो ऑपरेटिंग सिस्टम है और आपका जो यूटिलिटी सिस्टम है, ये दोनों ही सिस्टम सॉफ्टवेयर के पार्ट है। किसके पार्ट है? सिस्टम सॉफ्टवेयर के पार्ट है। आगे आ जाएगा, चिंता ना करो, वहां पर लिखा हुआ है, मेंशन किया हुआ है, तो आप वहां से कर सकते हो कि सर ये सिस्टम सॉफ्टवेयर के पार्ट होते हैं। इसका एग्जांपल बताओ सर, ये तो आपने बता दिया विंडो वगैरह, एंड्रॉयड वगैरह, आईओएस वगैरह, इसका एग्जांपल क्या है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर का? देखो ये जो यूज किया था, मैंने बोला ना हमेशा बैकग्राउंड में चलते हैं, तो इनका काम होता है सर सिक्योरिटी प्रोवाइड करना। अब सिक्योरिटी में क्या होता है सर, आप एंटीवायरस इंस्टॉल कर लो, इसका एग्जाम्पल हो गया, ठीक है। और सर, और ये ऑप्टिमाइज करता है, क्या करता है? ऑप्टिमाइजेशन, प्रोग्राम, प्रोग्राम को ऑप्टिमाइजेशन करता है। अब ये सर ये सिस्टम क्या है, ऑप्टिमाइजेशन करना।
यानी कि जो टूल होते हैं जो क्लीन करते हैं, ठीक है, यानी कि tool for system clean up या फाइल कंप्रेस करना या डिस्क डीफ्रेगमेंटेशन। आपको याद है जैसे आप कंप्यूटर ओपन करते हो तो ऐसे लिखा होता है सी ड्राइव, सी लिखा होता है, फिर डी, फिर ई, फिर एफ, ऐसे डिवाइड कर सकते हो ना आप हार्ड डिस्क को। तो ये काम कौन करता है? यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के थ्रू किया जाता है। हो जाएगा याद? हाँ जी। एंटीवायरस किसका एग्जाम्पल है? आप बोलो सर यूटिलिटी सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है। वेरी गुड। अब हम आगे बढ़ते हैं किसमें? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं, ठीक है, ये जो यूज किए जाते हैं ये किसी पर्टिकुलर प्रोग्राम के लिए यूज किए जाते हैं। जैसे ये हर, आप ये मान लो जो भी कुछ है यही है, सबसे इंपॉर्टेंट रोल तो इसी का है, यानी कि this is everything. क्या है ये? This is everything else. ऐसा कोई काम नहीं जो इनके बगैर ना होता हो। Nothing that is not an operating system और यूटिलिटी लाइक। इसीलिए तो आपने एक वर्ड सुना है कि ऐप डाउनलोड कर लो, ऐप डाउनलोड करो। अरे वो ऐप है क्या? वो ऐप ही तो एप्लीकेशन है। हाँ जी, अब समझ में आ गया होगा आपको, है ना। कोई भी काम करना सर ऐप डाउनलोड कर लो, यही होता है। गेम खोलना है, गेम खेलना है तो ऐप डाउनलोड कर लो, पबजी खेलना है तो ऐप डाउनलोड कर लो, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन है, ये ऐप है जो हम कंप्यूटर जो फ़ोन में इंस्टॉल करते थे ना, वही सेम बिल्कुल बिल्कुल डिटो यही काम इसका एप्लीकेशन का है। खाता बही मेंटेन करना तो खाता बही की ऐप डाउनलोड कर लो, समझ आ गई नहीं आ गई बात? कोई लेक्चर वगैरह देखना है तो उसकी ऐप डाउनलोड कर लो, एकेडमी की, इंस्टीट्यूशन की। तो ये ऐप के ओरिएंटेड है। तो होप शो ये आपको समझ में आ गया होगा कि सर हर ऐप का मतलब सर फिर तो फंक्शन अलग-अलग है। हाँ जी, हर ऐप का क्या है, फंक्शन अलग-अलग है। खाते मेंटेन करने हैं तो आप एक्सेल डाउनलोड कर लो या फिर आपका टैली आर पी नाइन वगैरह है वो डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। इसी तरह से आप एस क्यू एल है, माई एस क्यू एल है, ये वर्ड यूज किए जा सकते हैं। मतलब अलग-अलग काम के लिए अलग-अलग हैं, तो इसके आपको ये याद नहीं करना इतना ज़्यादा। आप बस एप्लीकेशन मीन्स ऐप डाउनलोड जैसे करते हो वो ध्यान रखना है। नेक्स्ट वन आता है फिर सिस्टम सॉफ्टवेयर। क्या आता है सर? नेक्स्ट आता है अपना सिस्टम सॉफ्टवेयर। अभी मैं बता के आया हूँ कि सर ऑपरेटिंग सिस्टम और यूटिलिटी सिस्टम इसका एक पार्ट होते हैं। क्या होते हैं? इसका एक पार्ट होते हैं। It is between, ये कहाँ होता है ये और देखिए, it is between, it is between hardware and application software. Application software, ये hardware और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के बीच में काम करता है, उनको कनेक्ट करता है, ठीक है। इसमें कुछ वर्ड यूज किए गए हैं, इसके कुछ एग्जांपल दिए, जैसे असेंबलर। असेंबलर क्या होता है? असेंबलर ना पूरे के पूरे पैराग्राफ को एकदम कन्वर्ट कर देता है। किसमें कन्वर्ट करता है? देखो जी, मशीन जो कंप्यूटर है वो मशीन लैंग्वेज समझता है। क्या समझता है? वो समझता है sir machine language. It means assembly language को मशीन लैंग्वेज में एक साथ पूरे के पूरे पैराग्राफ को कन्वर्ट करने वाले क्या बोलते हैं? असेंबलर। क्या बोलते हैं? असेंबलर बोलते हैं। इंटरप्रेटर इसका बिल्कुल अपोजिट है। ये होल था सर, ये पार्ट में करता है, लाइन टू लाइन। क्या करता है सर? ये लाइन बाय लाइन। क्या करता है? लाइन। पार्ट के बजाय आप लाइन वर्ड यूज करो।
अगर जो लैंग्वेज है उसको मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट कर रहा है लाइन टू लाइन तो इंटरप्रेटर, और ये क्या होता है आपका होल को करता है तो आप उसको बोलते हैं क्या, सॉरी होल को बोलते हैं तो उसको बोलते हैं कंपाइलर। ये गलत लिख दिया थोड़ा सा। जो कंपाइलर होता है वो होल को कन्वर्ट करता है और जो इंटरप्रेटर होता है वो लाइन को कन्वर्ट करता है। और असेंबलर क्या होता है सर, असेंबली लैंग्वेज को, किसको, असेंबली लैंग्वेज को कन्वर्ट करता है मशीन लैंग्वेज में। बस हाँ ये ध्यान रख लेना, ठीक है, थोड़ा सा करेक्ट कर लेना इसको। हो जाएगा नहीं हो जाएगा? हो जाएगा सर। सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या होता है सर, hardware और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के बीच में काम करता है, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम इसका एक पार्ट है, यूटिलिटी सिस्टम भी इसका एक पार्ट होता है, ये ध्यान रखना है। फिर आता है सर लैंग्वेज प्रोसेसर। क्या आता है लैंग्वेज प्रोसेसर, जो प्रोग्राम को लैंग्वेज मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। प्रोग्राम की लैंग्वेज कोई भी हो सकती है, जैसे असेंबलर हो सकता है या कोई भी हो सकती है, जैसे कि पास्कल हो गया, फोर्ट्रान हो गया, ठीक है, अभी पढ़ के आए थे ना, तो वो सारे के सारे प्रोग्राम, उन प्रोग्राम की कोई भी लैंग्वेज हो सकती है, तो ये सारे के सारे मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। कन्वर्जन का रूल अपना पास नहीं आता, बस ये दो ये ध्यान रखना है। कंपाइलर सर होल को कन्वर्ट करता है, पूरे पैराग्राफ को, और ये लाइन को लाइन कन्वर्ट करता है, बस इतना ध्यान रखना है। computer जो है वो अपनी लैंग्वेज को नहीं समझता, उसकी खुद की लैंग्वेज होती है, ठीक है। फिर आता है नेक्स्ट वन कनेक्टिविटी। क्या आता है कनेक्टिविटी। कनेक्टिविटी मीन्स आप जब इंटरनेट से, सर्वर से कॉन्टैक्ट कनेक्ट करते हो computer को, आज के टाइम अब जो मैं लेक्चर डिलीवर कर रहा हूँ, ये भी मैंने क्या किया सर, computer को एक सर्वर से कनेक्ट किया और आप तक पहुँच पा रहा हूँ। आप इतनी दूर बैठे हैं, कोई पलवल से है, कोई देहरादून से है, ठीक है, तो कोई आपका कैथल से है, कोई चरखी दादरी से, ये कैसे कनेक्ट हो पा रहे हैं सर, ये सॉफ्टवेयर के थ्रू। आप बोल सकते हो कनेक्टिविटी सॉफ्टवेयर के थ्रू ऐसा हो पा रहा है। तो फर्स्ट वन हमने क्या पढ़ा सर, hardware. सेकंड वन हमने पढ़ा क्या, सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर के कितने पार्ट, छह पार्ट। कौन कौन से sir, operating system, utility software, application software, इसके बाद सिस्टम सॉफ्टवेयर, फिर लैंग्वेज सॉफ्टवेयर, कनेक्टिविटी, ये आपको ध्यान रखना। तो चलिए नेक्स्ट वन अपना आता है third, people and human ware, ठीक है। तो पीपल और यानी कि ह्यूमन बीइंग के रिगार्डिंग बात की गई है कि सर जो पीपल हैं, इंडिविजुअल हैं, वो hardware सॉफ्टवेयर दोनों को डेवलप भी करते हैं, उनको बनाते भी हैं, उनको मेंटेन भी करते हैं और उनका यूज भी करते हैं, ठीक है। यानी कि लोगों ने अपनी सुविधा के लिए इसको बनाया है। तो जो लोगों की कैटेगरी है वो डिवाइड की गई है, भाई इस computer का जो यूज करते हैं तो उस यूज के अकॉर्डिंग हमने क्या किया, पीपल को डिवाइड किया है। जैसे फर्स्ट वन सिस्टम एनालिसिस, जो डिजाइन करते हैं डेटा प्रोसेसिंग सिस्टम को, उसको हम सिस्टम एनालिसिस्ट बोलते हैं उन लोगों को। जो computer को ऑपरेट करते हैं उसको हम computer ऑपरेटर बोलते हैं। आपको याद हो तो वैकेंसी वगैरह निकलती है, गवर्नमेंट computer ऑपरेटर चाहिए, जिसके लिए आपको हार्टन का एक साल का डिप्लोमा वगैरह चाहिए था हरियाणा में, तो वो आपका यहाँ पर हो जाएगा। थर्ड वन आता है प्रोग्रामर, ठीक है, बैक एंड में काम करते हैं ना प्रोग्रामर, तो to write program, to implement the data processing design, ये प्रोग्रामर होते हैं जो बैक एंड पे काम करते हैं, सॉफ्टवेयर वगैरह जो आपके लिए प्रोग्राम वगैरह बनाते हैं। फिर नेक्स्ट वन अपना आता है इसके अंदर प्रोसीजर। सर प्रोसीजर क्या है ये बताइए। देखिए पहला कौन सा था? hardware. दूसरा कौन सा था आपका? सॉफ्टवेयर। थर्ड वन कौन सा था हमने पढ़ा? पीपल या और ह्यूमन वेयर इसको बोल सकते हैं। <coughs> ठीक है, सॉफ्टवेयर की जगह वेयर वर्ड यूज किया गया तो ह्यूमन वेयर। प्रोसीजर, इसका प्रोसीजर एक फिक्स प्रोसीजर है, तीन टाइप के होते हैं नॉर्मली। कौन कौन से सर? सॉफ्टवेयर ओरिएंटेड हो सकता है, hardware ओरिएंटेड हो सकता है और इंटरनल प्रोसीजर हो सकता है। नॉर्मली प्रोसीजर क्या होता है? Procedures are various operation performance in a certain way, एक पर्टिकुलर तरीका होता है कुछ अचीव करने के लिए। जैसे सॉफ्टवेयर ओरिएंटेड क्या है, जो आपका सॉफ्टवेयर ओरिएंटेड है इसका यूज किया जाता है for using the software of a computer, एक computer में सॉफ्टवेयर यूज करने के लिए। और सॉफ्टवेयर क्या होता है? सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन को प्रोग्राम बोलते हैं सर, और प्रोग्राम सेट ऑफ प्रोग्राम को क्या बोलते हैं? सॉफ्टवेयर बोलते हैं। hardware क्या होता है? hardware जो दे रखा है यानी कि इस पूरी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाता है all about various components, components के रिगार्डिंग, जो आपका कीबोर्ड, माउस बोर्ड, जो माउस था, सब कुछ आ जाता है उसके अंदर। इंटरनल प्रोसीजर क्या होता है? ये हेल्प करता है sequencing the work and operation of each sub system, ठीक है ना। जो सब सिस्टम है उनके अंदर सीक्वेंस के अंदर काम चलता रहे, ऑपरेशन चलता रहे, उसके रिगार्डिंग हम बात करते हैं प्रोसीजर की। नेक्स्ट बनाता है आपका डेटा। क्या आता है सर? डेटा के रिगार्डिंग। तो देखिए डेटा जो है वो स्टोर किया जाता है मेमोरी के अंदर। किसमें स्टोर किया जाता है? मेमोरी। और मेमोरी के अंदर हम पढ़ के आए थे सर, वोलेटाइल मतलब रैम और नॉन वोलेटाइल मतलब रोम, ठीक है, ये आपको ध्यान करना है। सर इसका रिलेशन पावर से था, पावर ऑन तो ये ऑन, पावर ऑफ तो ये ऑफ, टेम्परेरी नेचर का होता है, ये परमानेंट होता है। पावर ऑन ऑफ का रोम पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। जैसे अपना बायोडाटा होता है वैसे इसकी रिगार्डिंग भी होता है। अब इसके अंदर क्या क्या स्टोर कर सकते हो आप? किसी का पर्सनल बायोडाटा स्टोर कर सकते हो, स्टूडेंट के जैसे कॉलेजों में स्कूलों में टेस्ट वगैरह लेते हैं एडमिशन के टाइम में, तो एडमिशन भी ऑनलाइन होने लगे ना कॉलेजों में, तो सारा से डेटा स्टोर करते हैं। यूजीसी नेट का पेपर ऑनलाइन होता है, वो भी सारा डेटा स्टोर करते हैं। तो इनके आप डेटा को स्टोर कर सकते हैं, प्रोसेस कर सकते हैं और रिट्राइव जब जरूरत हो उसकी पुनः प्राप्ति कर सकते हैं अपनी इच्छा के अकॉर्डिंग, ठीक है। कोई एरर वगैरह होगा तो वो भी आप इसके अंदर सुधार सकते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर आता है कनेक्टिविटी। अभी हम पढ़ के आए हैं कनेक्टिविटी के रिगार्डिंग, तो कि सर इसके अंदर क्या किया जाता है, लिंक किया जाता है computer को अलग अलग डिवाइसेस से। देखिए क्या दे रखा है कनेक्टिविटी के अंदर, the element of connectivity refer to the way in which computer connect किया जाता है किससे सर, अदर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से। जैसे अब जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ लेटर पैड पे, तो इसके थ्रू हो जाता है, ये कनेक्ट क्या है, कनेक्ट किया हुआ है सर। hardware सॉफ्टवेयर में क्या डिफरेंस आपको सबको पता है कि hardware को टच कर सकते हैं, सॉफ्टवेयर को हम टच नहीं कर सकते, यानी कि सेट ऑफ प्रोग्राम होता है, ठीक है, सेट ऑफ प्रोग्राम होता है। अब ऑल्सो आप बोलोगे सर जो जिसमें आते हैं सॉफ्टवेयर उसको तो हम टच कर सकते हैं, अरे वो तो hardware है, उसके अंदर जो है उसको टच नहीं कर सकते। इसके एग्जाम्पल कीबोर्ड माउस वगैरह हो गए, इसके एग्जाम्पल क्या हो गए आपके सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल क्या है सर, सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल ऑपरेटिंग सिस्टम है, यानी क्या है सॉफ्टवेयर, और ये क्या है hardware, और ये क्या है सर, ये डिफरेंस दे रखा है, ठीक है, दिख नहीं रहा हुआ। ये मीनिंग दे रखा है, क्या दे रखा है, मीनिंग, और ये क्या दे रखा है, एग्जाम्पल दे रखे हैं इसके, बस। सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल क्या है सिस्टम सॉफ्टवेयर के, सर ये तो ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया आपका, यूटिलिटी एप्लीकेशन अभी पढ़ के आए सारा का सारा वो हो जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट और अपना इंपॉर्टेंट जो है वो है सर कमर्शियल सॉफ्टवेयर। अब यहाँ से आप बोल सकते हो कि लेवल थोड़ा और हाई हो गया, पेपर में चांसेस इसके सबसे ज़्यादा होते हैं जो अब तक कराया उसमें से भी। जो आपका कमर्शियल सॉफ्टवेयर है या software use in business, यही इंपॉर्टेंट है सर अपने लिए। तो अब तक तो आपने बेस किया है कि होता क्या, तो क्या आप थो, थोड़ा सा गो थ्रू हो जाओ कंप्यूटर वर्ड से, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा मात्रा में सॉफ्टवेयर होते हैं, अपने अकॉर्डिंग आप सुविधा के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, लेकिन कुछ सॉफ्टवेयर ऐसे हैं जो कॉमन होते हैं जो हर कोई यूज करता है। जैसे इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट, सबने अगर किसी ने भी माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में काम किया है तो उसके लिए तो ये वही है। और एक्सेल को जब हम स्टोर करते हैं डॉट एक्स एल एस, ये फाइल आपने मिली हो तो कहीं ये हो जाए। जैसे कि फोटो के लिए क्या करते हैं सर, डॉट जे पी जी करते हैं, करते नहीं करते हैं? तो ऐसे ही एक्सेल के लिए क्या है, dot X L S. Word processor, हाँ जी बिल्कुल सही सुना, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के बारे में बात कर रहा हूँ सर। इसकी फॉर्मेशन और क्या है, डॉट डी ओ सी, क्या है, dot D O C, dot D O C. और डेटाबेस मैनेजमेंट जो आपकी स्टोर किया जाता है डेटा को, मेमोरी के अंदर जो स्टोर किया जाता है उसके रिगार्डिंग हम पढ़ने वाले हैं सारा का सारा। डेटा का ही तो युग है आज का, जो टाइम क्या है sir, D B M S, database management system का ही दौर चल रहा है। अगर किसी के पास डेटा है तो आप यूज कर सकते हो। कैसे यूज करते हो, देखिए एग्जांपल देता हूँ मैं आपको। आप क्या करते हो, अपना प्रमोशन करवाना तो इंस्टा पे करवा सकते हो, स्टोरी लगवा सकते हो, दो सौ रुपये में, पाँच सौ में, हज़ार में, जितने फॉलोवर, जितने पास उसका डेटा है, जितने उसके फॉलोवर है, वो क्या है, डेटा ही तो है। इसी तरह डेटा का युग चल रहा है, हर कुछ डेटा के अकॉर्डिंग है। तो आगे आने अगर आपको जॉब से रिलेटेड करना है तो डेटा डी बी एम एस आप कर सकते हो, वहाँ पर जॉब की अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है। फिर आता है इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट, तो इसको जो आपको पढ़ना है जी वो पढ़ना है एक्सेल पॉइंट ऑफ व्यू से। कैसे पढ़ना है, एक्सेल के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है। आपको याद हो तो ऐसे अगर मैं कर देता हूँ एक्सेल के रिगार्डिंग सर, ऐसे कॉलम होते हैं, क्या होते हैं, कॉलम, और ऐसे क्या होती है सर, ये रो होती है, क्या होती है, रो, रो और कॉलम के रिगार्डिंग बात की गई है यहाँ पर सारा का सारा। तो ये एक्सेल है, इसके अंदर एज सच आपको कुछ बड़ा याद नहीं करना, सिर्फ इतना याद करना है एक्सेल। तो जिसको आता है उसको तो नीड ही नहीं है इसकी करने की कि एक्सेल वगैरह क्या होता है, ठीक है। नॉर्मली क्या है, ये एक प्रोग्राम है जो लार्ज सीट होती है, आप कहीं तक भी चले जाओ, ए बी सी डी आगे चलता रहेगा चलता रहेगा, एंड नहीं होगा, आप ही थक जाओगे, इतनी बड़ी शीट होती है। इसको स्प्रेड शीट भी बोलते हैं, इसके अंदर कॉलम होते हैं और रो होता है, ठीक है। साइज और नंबर ऑफ कॉलम अपने अकॉर्डिंग, ऐसा नहीं कि मान लीजिए एक साइज इतना है तो आप इसको बड़ा भी बढ़ा सकते हो, ऐसा भी कर सकते हो, विड्थ भी हाइट भी कैसे भी इसको कर सकते हो, कॉलम के अपनी अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग साइज नंबर बढ़ा सकते हो।
ठीक है, ये वहाँ पर यूज किया जाता है जहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको फिगर दे रखी हो, अमाउंट दे रखी हो, वहाँ पर इसका यूज किया जाता है। और कैलकुलेशन फॉर्मूला वगैरह सारा यहीं पर लगता है, वर्ड में नहीं लगाते हम, सारा का सारा कहाँ लगाते हैं, एक्सेल में, जो फॉर्मूला से रिलेटेड काम किया जाता है। तो सीए के अंदर आप बोल सकते हो जो कंपनी अपना कस्टमर का अमाउंट का रिकॉर्ड, डेटर क्रेडिटर का रिकॉर्ड मेंटेन करके रखती है, वो एक्सेल सीट में रखती है, जिसको स्प्रेडशीट भी बोलते हैं। ठीक है, इस स्प्रेडशीट के अंदर जो एक क्वेश्चन होता है what if, इसका क्या हो अगर, अगर मीन्स कि अगर आप थोड़ा सा भी चेंज कर देते हो, क्या चेंज कर दिया, मान लिया आपने बोला कि सर मैंने अब की बार है ना अपने जितने भी मेरे पास हज़ार लेबर थे, हज़ार लेबर की सैलरी दस परसेंट से बढ़ा दी। अब सर मैनुअल तो करने लग जाए तो हज़ार लेबर है तो हज़ार दिन नहीं तो कम से कम हज़ार घंटे तो लग ही जाएंगे या हज़ार मिनट तो लग ही जाएंगी, लेकिन इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ कुछ सेकंड ही लगती है, यानी कि आप मॉडिफिकेशन इजीली कर सकते हो, इसलिए एक्सेल में काम किया जाता है। ठीक है, कोई नंबर गलत लिख गया, अगर आपको उसको चेंज करना है तो ऑटोमेटिक उस फॉर्मूले से ठीक हो जाएगा। ठीक है, मैंने तो एक्सेल पे काम किया है, होप से आप लोगों ने भी किया होगा। तो इसके कुछ पार्ट दे रहे हैं, पार्ट इन द सेंस है कि जो एक्सेल की सीट है ना उसको बाइफिकेट किया गया है, उसके क्या क्या अंदर। सबसे पहले पेरोल accounting में इसका यूज कर सकते हो, यानी कि अगर आपको किसी को सैलरी देनी है, हाउस रेंट अलाउंस देना है, डीए वगैरह देना है, कुछ भी अगर उनमें चेंज करना है तो सर ये इजीली चेंज कर देता है। ठीक है, तो if the column is name, name को कॉलम में लिख दो, बेसिक बुक आप अलग अलग लिख सकते हो, या रिकैलकुलेशन करने जो अभी मैं बता रहा था सर अगर दस परसेंट बढ़ा दूं, दस परसेंट कम कर दूं, या एक को जोड़ दूं एक को घटा दूं, सारा इजीली किया जा सकता है। ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन भी इसके थ्रू किया जा सकता है, और डेप्रिसिएशन accounting भी हर साल दस परसेंट कैसे, इसके थ्रू फॉर्मूले के थ्रू सारा चलता रहेगा। क्या चलता रहेगा, फॉर्मूले के थ्रू सारा चलता रहेगा। तो सर हमें याद क्या करना है ये बताइए। देखो जी, यहाँ पर आपको याद ये करना है कि पेरोल accounting होती है सैलरी वगैरह वेजेस वगैरह बनाने के लिए, तो उससे रिलेटेड सारा डिटेल ये करती है। पहली बात, डेप्रिसिएशन accounting का काम होता है जो फिक्स एसेट पे आप चार्ज करते हो ऑटोमेटिक कर लेते हैं। ग्राफिक डिजाइन के थ्रू आप चार्ट, ग्राफिक डिजाइन के थ्रू आप इजीली समझ सकते हो। ठीक है, तो ये इसके कुछ फीचर्स वगैरह दे रखे हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है। फिर आता है अगर सर कोई बजट बनाना हो तो फ्यूचर के रिगार्डिंग, हाँ जी बिल्कुल बना सकते हो। जैसे आप डेप्रिसिएशन चार्ज कर सकते हो वैसे ही बजट भी तो बना सकते हो कि अगर मेरी सैलरी दस परसेंट से या हमारी जो सेल है दस परसेंट से बढ़ गई तो प्रॉफिट कितने परसेंट से बढ़ेगा, ऑटोमेटिक कैलकुलेट करके दे देगा आपको, खुद को करना ही नहीं पड़ेगा। इसलिए तो बोलते हैं कि कंप्यूटराइजेशन, कंप्यूटर के कारण जॉब कम हो गई है, ठीक है, कुछ फील्ड में, लेकिन जो खुद को स्किल्ड है, अपडेटेड रखते हैं, उनकी नीड तो अब भी है। ये था हमारा क्या था अपना इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट, जिसको हम एक्सेल भी बोलते हैं। सेकंड पॉइंट आता है सर वर्ड प्रोसेसर। क्या आता है? वर्ड प्रोसेसर, जिसको एम एस वर्ड बोलते हैं।
हाँ जी, सबको पता है, कोई लेटर लिखना है, कोई टाइपिंग टेस्ट देना है। जब आप टाइपिंग सीखते हो तो क्या करते हो, वर्ड प्रोसेसर में करवा देते हैं ना, तो सारा का सारा इसके अंदर। सर इसके तो बहुत सारे बेनिफिट हमने देखे हुए हैं। क्या क्या बेनिफिट देखे हैं, देखिए आइए करते हैं। इसके बेनिफिट हमने देखे हैं सर कि टाइपिंग मैटर है, एक बार लिख दो, बार बार आपको लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं है। मान लिया कि आपको एक लेटर भेजना है सौ पर्सन को, उनका एड्रेस अलग अलग है, तो सर लेटर तो सेम है, तो सिर्फ एड्रेस एड्रेस चेंज कर दो, हो जाएगा। प्रिंटिंग सर हाँ जी, वर्ड में जाओ, आप कुछ भी टाइप करो, उसका हार्ड कॉपी ले लो प्रिंटर की हेल्प से, ये भी हो सकता है। आप फॉर्मेट, फॉन्ट, स्टाइल कुछ भी भेज सकते हो, कोई पेज ऐड करना, डिलीट करना, कोई वर्ड ऐड करना, डिलीट करना, और ऐड जैसे मान लिया कि हमने क्या लिखा, हम्म, ये लिख दिया, मैंने लिख दिया, हम्म, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं Destiny Commerce Academy. क्या लिख दिया, Destiny Commerce Academy, academy. अब मान लीजिए मैंने कॉमर्स वर्ड डिलीट कर दिया तो ये स्पेस रह जाता है मैनुअल में तो, लेकिन, लेकिन जो आप अगर वर्ड से करते हो तो ये स्पेस ऑटोमेटिक हटके एकेडमी यहाँ पर आ जाएगा। तो यानी कि स्पेसिंग की प्रॉब्लम भी दूर करता है ये सबसे। और क्या है sir, sir automatic spelling check कर लेता है, अगर आप कहीं गलती हो तो ऑटोमेटिक स्पेलिंग चेक, सजेशन तक देता है कि आगे ये आने वाला है, अगर आपने एक बार दे रखा तो इसके क्या है क्लिप बोर्ड में इंस्टॉल हो जाता है, ठीक है। इसके अलावा टेक्स्ट लेटर है, स्टोर किया जा सकता है और अपनी मर्जी से जब चाहे निकाल सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे काम हैं। तो एम एस ऑफिस अगर किसी ने बेसिक कर रखा तो ये उसके लिए बिल्कुल ही आसान है, और नहीं कर रखा तो भी इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। कहाँ पर इसका यूज किया जाता है, इसके एग्जाम्पल और बता दो सर। जैसे कॉमनली रिप्लाई, सबको कॉमन रिप्लाई करना है तो आप इसमें कर सकते हो, रिमाइंडर भेजना है तो इसका यूज कर सकते हो, कॉन्ट्रैक्ट करना है तो नॉर्मली जो कंपनी कॉन्ट्रैक्ट करती है टर्म एंड कंडीशन सेम रहती है, सिर्फ जो सामने वाली पार्टी है उसका नाम चेंज करना होता है और आपका काम चल जाता है। ऑफिसों में ये काम चलता है। इसके अलावा डेटाबेस मैनेजमेंट क्या होता है, डीबीएमएस जिसको हम बोलते हैं, वैसे तो अलग से टॉपिक है लेकिन हम थोड़ा सा बेसिक यहाँ दिया गया है तो इसलिए हम इसको भी कर लेते हैं कि software use in business में सर एक तो हम एक्सेल वर्ड यूज करते हैं, एक वर्ड यूज करते हैं, एक डीबीएमएस यूज करते हैं, यानी कि डेटा को स्टोर करने के लिए। इसके अंदर है ना सारी चीज़ें वो यूजफुल है, जो रेलेवेंट है वो सारी इंफॉर्मेशन स्टोर की जाती है एक जगह पर, ठीक है। जैसे आपने देखा हो तो पुराने क्या होते हैं, सरकारी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में आप जाते हो सर, एक अपने उसने लाइब्रेरी सी बना रखी, सारा का सारा डेटा उसी में है, ठीक है, सारा का सारा डेटा उसी में। लेकिन ये काम अब क्या है, computer की हेल्प से किया जाता है। किसकी हेल्प से किया जाता है, computer. और आपने देखा हो तो जो गवर्नमेंट है अभी एट प्रेजेंट भी जितने भी ऑफिस वगैरह सबको कंप्यूटराइज प्रोवाइड कर दिया जाता है, या तो यहाँ तक कि स्कूलों में टीचर को, जो प्लस वन टीचर के जो आप भावी अध्यापक बनने वाले हैं उनको भी टैब वगैरह दिए गए हैं कि इन पे काम कराओ, इन पे पढ़ाओ बच्चों को।
ठीक है, इसके अंदर डेटा को क्या कहता है, स्टोर किया जाता है, चाहे फ्लोपी डिस्क में लगा लो आप, या फिर आप स्टोर कर सकते हो किसी डेटाबेस मैनेजमेंट के अंदर। ठीक है, डेटा को जब चाहे उसमें कन्वर्ट किया जाता है, जो रो डेटा, रो डेटा है ना, उसको आप यूजफुल इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट कर सकते हो। Raw data in the sense है कि जैसे मैंने लिख दिया पाँच चार एक तीन दो, ये कुछ भी नहीं, ये रो डेटा है मेरे पास। लेकिन अगर मैं इसको सीक्वेंस में लिख देता हूँ तो ये इंफॉर्मेशन है। क्या है ये? इंफॉर्मेशन है, हो जाएगा। तो ये ध्यान रखना है। तो जो बिजनेस के डेली जो परचेज हैं, सेल हैं, उनसे रिलेटेड आप डेटा रख सकते हो, स्टोर कर सकते हो, डेटा का कलेक्शन कर सकते हो। ठीक है, नॉर्मली आप देखो क्या करते हो, मान लें कि आपने ये pgt का एग्जाम क्लियर कर दिया और आपने जो साथ के साथ नोट्स बनाए हैं वो सारा डेटा स्टोर करके रख लिया। इन फ्यूचर कोई आपका भाई बहन, फ्रेंड, भाई बंधु या फिर आप बोल सकते हो कोई दोस्त वगैरह है, उसको उसको चाहिए सर मेरे को भी तैयारी करनी है, कैसे की थी आपने बताइए, तो आप बोल सकते हो कि हमारे पास मैंने खुद भी लिख रखे हैं और Destiny Commerce Academy के हमारे पास नोट्स भी हैं। तो वो क्या है, वो आपके पास डेटा है। क्या है वो डेटा, उसका जब चाहे जैसे चाहे आप यूज कर सकते हो। कर सकते नहीं कर सकते? सर आपने प्लस वन टू की बुकें पढ़ी होंगी प्लस वन टू पास करने के लिए, लेकिन अब भी यूज हो रही है। यहाँ तक कि जो मैं आपको करवा रहा हूँ वो प्लस वन टू की बुक से भी करवा रहा हूँ, यूजीसी नेट से भी करवा रहा हूँ, और इंटरनेट पर अगर कोई रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन है वहाँ से भी करवा रहा हूँ। यानी कि आप डेटा को मॉडिफाई कर सकते हो, अपनी नीड के अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो, तो आपको ध्यान रखना है। हो जाएगा नहीं हो जाएगा? हाँ जी सर कर लेंगे, कर लोगे? ओके। नेक्स्ट वन फिर आता है, इस डेटा से आप कुछ भी कर सकते हो। डेटा का ही खेल है आजकल, डेटा का युग चल रहा है, एट प्रेजेंट भी डेटा का युग चल रहा है। फिर आता है सर रोल ऑफ computer, ये लास्ट टॉपिक है आज का अपना, role of computer in accounting या software use in accounting. देखो वो तो हम किसमें यूज करके आए थे सर, बिजनेस में। वो हम किसमें यूज करके आए थे sir, software use in business. Business में यूज कहाँ कहाँ किया सर, एक तो हमने एक्सेल बनाया था, एक्सेल का, एक हमने वर्ड बनाया था, और एक हमने क्या किया था सर, डेटाबेस मैनेजमेंट, ये हमने किया था। किया था नहीं किया था? हाँ जी सर किया था। accounting में इसका यूज कैसे करते हैं सर, जर्नल लेजर बनाने के लिए, अकाउंट रिसीवेबल के लिए, अकाउंट पेबल के लिए, इन्वेंट्री कंट्रोल के लिए और पेरोल के लिए, यानी कि सैलरी वगैरह बनाने के लिए। कर लोगे नहीं कर लोगे? सर सॉफ्टवेयर क्या ये खुद बनवाने पड़ते हैं, बने बनाए आते हैं? ये नेक्स्ट टॉपिक है आपका, करवा दूंगा, वहां से भी टेंशन ना लो। इसने बोला बहुत सारे नंबर ऑफ सॉफ्टवेयर है जो रीडली अवेलेबल है, आप मार्केट में जाओ ले आओ, उनमें से जो और मार्केट में अवेलेबल है कुछ पर्टिकुलर जो सॉफ्टवेयर है जो मार्केट में इजीली अवेलेबल है accounting के रिगार्डिंग, वो आप यूज कर सकते हो। जैसे ई आर पी टैली नाइन आप लेके आ सकते हो, एम एस ऑफिस आप लेके आ सकते हो, ठीक है, M S office business purpose के लिए हो जाता है वो तो। फिर भी देखते हैं क्या कुछ है। तो सर सबसे पहले हम करते हैं जर्नल लेजर। इसका काम क्या आता है, या आप मार्केट में जाओ पैसे दो और ले आओ और अपने computer में इंस्टॉल करो और काम करो, ठीक है। Once a transaction is recorded through computer, computer में एक बार आप ट्रांजैक्शन कर दिए ना तो ऑटोमेटिक आपके सारे अकाउंट में मैच कर देगा ये।
मतलब पोस्टिंग जो पोस्टेड है ऑटोमेटिक। मैनुअली तो हम क्या करते हैं सर, पहले हम क्या करते हैं मेमो वगैरह लेते हैं, इनवॉइस वगैरह लेते हैं, वाउचर वगैरह लेते हैं, फिर हम उनसे क्या करते हैं सर रिकॉर्ड करते हैं जनरल एंट्री में। जनरल एंट्री के बेस पर हम लेजर बनाते हैं, लेजर पे ट्रायल बैलेंस। ऐसा कुछ नहीं करना, सॉफ्टवेयर लेके आओ, एक एंट्री डाल दो इसके अंदर, ट्रांजैक्शन डाल दो, और ये क्या कर देगी सर, ऑटोमेटिक पोस्टेड कर देगी अकाउंट्स में। जो लेजर बनाया ना उसमें क्या करेगी, ऑटोमेटिक पोस्ट कर देगी। और जैसे ही आप एंट्री में चेंज करोगे लेजर में ऑटोमेटिक चेंज होगा, लेजर भी क्या होगा, अप टू डेट होगा। ठीक है, computer प्रिपेयर किया जाता है बिल बनाने के लिए, चेक बनाने के लिए। ठीक है, आप जब बड़े बड़े शोरूम में जाते हो क्या करते हैं, computer रखा होता है ना वहाँ पर, हाँ जी, तो जैसे आपने सामान लिया क्या करें, आइटम टिक करते हैं और चेक आपका बना देते हैं बिल, ये सर इतना हो गया। ठीक है, तो जो ऑटोमेटिक रिकॉर्ड है, क्लासिफिकेशन है, समराइजेशन है, ये आप काम सारा सारा का इस सॉफ्टवेयर की हेल्प से कर सकते हो। देखिए नॉर्मली जो क्वेश्चन बार बार बच्चे पूछते हैं कि सर ट्रायल बैलेंस कहाँ आता है, ट्रायल बैलेंस है ना, नॉर्मली तो आप इसको बुक कीपिंग या accounting अलग अलग ऑथर ने अलग अलग दिया गया है, ठीक है, लेकिन इसका जो यूज किया जाता है ना ट्रायल बैलेंस, ना ही तो ये क्या है सर, ना ही तो ये बुक कीपिंग का पार्ट है, कौन सा मैं बात कर रहा हूँ ट्रायल बैलेंस की, ना ही तो ये बुक कीपिंग का पार्ट है और ना ही ये आपका accounting का पार्ट है। तो ये सर किसका पार्ट है सर, ये एक वर्किंग नोट है, नोट्स है ये, वर्किंग नोट्स, और कुछ भी नहीं है, अपनी सुविधा के अनुसार। ठीक है, बना सकते हो, छोड़ भी सकते हो। फिर आता है अकाउंट रिसीवेबल। अकाउंट रिसीवेबल अगर आपको किसी से पैसे लेने थे, अकाउंट रिसीवेबल में क्या आता है sir, debtor plus B R, दोनों को मिलाकर क्या बोलते हैं, अकाउंट रिसीवेबल बोलते हैं। ठीक है, तो अकाउंट रिसीवेबल इसके क्या है कि जो जिससे आपको पैसा लेना है उसकी इंफॉर्मेशन अप टू डेट रखने का काम कौन करता है, डेटर, अकाउंट रिसीवेबल। उसको रिमाइंडर सेंड कर देगा, हाँ डेट आ गई आपकी, फॉर्म आप पैसे दे दो हमारे, तो ये काम चल जाएगा। अकाउंट पेबल क्या होता है, अकाउंट पेबल के रिगार्डिंग, तो देखिए अकाउंट पेबल, तो अकाउंट पेबल मतलब जिसकी पेमेंट करनी है। ऐसा भी ना हो ना कि हम सप्लायर का पैसा लेके बैठ जाएँ और वो पैसा ही डूब जाए, ऐसा भी तो नहीं होना चाहिए कि सप्लायर का फिर वो हमें सामान नहीं देंगे, क्या नहीं देंगे सर, फिर वो हमें सामान नहीं देंगे। तो ये भी ज़रूरी है कि सर पेबल भी, यानी कि क्रेडिटर का रिकॉर्ड भी मेंटेन करना है, कहीं ऐसा ना हो कि सप्लायर का पैसा देना भूल गए और जब बड़ा ऑर्डर था हमने बोल दिया कि हाँ हम आपको ऑर्डर दे देंगे इस पर्टिकुलर टाइम पर, लेकिन सप्लायर ने बोला कि आपने तो हमारी पेमेंट नहीं, हम ऑर्डर नहीं देते, तो बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। इन्वेंट्री को मेंटेन करना, आजकल ऐसे ऐसे सॉफ्टवेयर आए हुए हैं कि आप अगर आपने एक आइटम बेच दी तो ऑटोमेटिक ही इन्वेंट्री में कम करके दिखा देगा। इन्वेंट्री के रिगार्डिंग बहुत सारे आपने पढ़ा हो तो जो आपने फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ी है तो वहाँ पर क्या होता है फाइनेंशियल मैनेजमेंट के अंदर सर, हम वहाँ पर पढ़ते हैं इन्वेंट्री कंट्रोल सिस्टम, ठीक है, जो आपका ई ओ क्यू है, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी, तो वहाँ पर पढ़ते हो डेंजर लेवल, मिनिमम लेवल, सब कुछ ऑटोमेटिक सॉफ्टवेयर के थ्रू काम किया जाता है। फिर आता है अपना क्या, फिर आता है सर अपना पेरोल accounting, यानी कि अगर किसी को पेरोल का मतलब होता है किसी को वेजेज और सैलरी वगैरह की पेमेंट करनी है तो आप यहाँ से कर सकते हो, याद रह जाएगा। तो ये सारा का सारा इट मीन्स इसमें बोला गया है भाई कोई भी बिजनेसमैन, यहाँ तक कि अब तो जो छोटे छोटे बिजनेसमैन हैं वो भी इसका यूज करने लग गए हैं। वो भी क्या करने लगे हैं सर, इसका यूज करने लग गए हैं। तो हर लाइफ में एक बिजनेसमैन, आप कल्पना नहीं कर सकते कि कोई भी बिजनेस computer के बगैर चलता हो। तो ये था अपना बेसिक computer के रिगार्डिंग, वो कौन से सॉफ्टवेयर हैं जो बिजनेस में यूज किए जाते हैं और बिजनेस के अंदर जो आप अकाउंट मेंटेन करते हो उस अकाउंटेंट द्वारा कौन से सॉफ्टवेयर यूज किए जाते हैं। होप सो ये लेक्चर आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो अच्छे अच्छे आप कमेंट कर सकते हैं यूट्यूब पे जाकर। Thank you all of you.